अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके साथ गाजर के केक की रेसिपी शेयर करूंगी। उम्मीद करती हूं आप सभी को रेसिपी पसंद आएगी। तो रेसिपी शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। चलिए इसे पकाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक अंडा लेंगे और अंडे को अच्छे से मिक्स करेंगे। अंडे को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें एक कप तेल डालेंगे और एक छोटी चम्मच vanilla essence डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें डेढ़ सौ ग्राम चीनी ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। आप अपने मीठे के अनुसार चीनी कम या अधिक डाल सकते हैं। चीनी को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ढाई सौ ग्राम maida और एक छोटी चम्मच दालचीनी पाउडर डालेंगे और इसे अच्छे से छांक लेंगे। अब मैदे को धीरे धीरे अच्छे से मिलाएंगे और इसे पतला करने के लिए दूध का इस्तेमाल करेंगे। मैंने यहाँ एक कप दूध का इस्तेमाल किया है। दूध को मैंने पहले से ही गर्म कर लिया था। अभी इसे अच्छे से मिलाना है। देख सकते हैं ये अच्छे से मिल चुकी है। अब हम इसमें गाजर ऐड करेंगे। मैंने यहाँ चार बड़ी साइज़ की लाल गाजर को कद्दूकस कर लिया था। गाजर को घोल में डाल देंगे और इसे अच्छे से मिलाएंगे। अब हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। तो मैंने यहाँ काजू, किशमिश और आलमंड ले लिया है और इसे ग्रेट कर लिया है। अब इसे मिश्रण में डालेंगे और इसे अच्छे से मिलाएंगे। आप अपने पसंद के अनुसार और भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। अब ये अच्छे से मिल चुकी है। अब हम इसमें आधी चम्मच baking soda, एक चम्मच baking powder और एक पिंच नमक डालेंगे और इसे अच्छे से मिला देंगे। ये अच्छे से मिल चुकी है। अब हम एक बर्तन लेंगे और इसमें एक छोटी चम्मच तेल डालेंगे और तेल को बर्तन के चारों तरफ अच्छे से मिला लेंगे।
बर्तन के नीचे बेकिंग पेपर लगा देंगे और बेकिंग पेपर के ऊपर चारों तरफ से अच्छे से तेल मिला देंगे। और अब हम इसमें केक के मिश्रण को डालेंगे। बर्तन को अच्छे से टैप कर लेंगे और अब हम एक बड़ी साइज़ की बर्तन में एक स्टैंड रखेंगे और दस मिनट के लिए इसे गर्म होने के लिए रख देंगे। अब हम केक के ऊपर चारों तरफ से ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। मैंने यहाँ काजू और आलमंड को कूट कर डाला है। तो चलिए अब इसे पकने के लिए रख देते हैं। केक को पचास से साठ मिनट तक धीमी आंच में पकाएंगे। चलिए अब चेक कर लेते हैं केक अच्छे से पकी है या नहीं। देख सकते हैं केक अच्छी तरह से पक चुकी है। अब हम इसे एक से दो घंटे के लिए ठंडी होने के लिए रख देंगे। केक ठंडी हो चुकी है। अब हम इसे दूसरे बर्तन में निकालेंगे। दोस्तों, हम घर पर ही बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही स्वादिष्ट गाजर का केक बना सकते हैं। आप भी घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। देख सकते हैं कितनी Spongy और टेस्टी केक बनकर तैयार है। दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।